Hello everyone, welcome to ixamBee। दोस्तों मेरा नाम है Kailash Tiwari, ex Union Bank of India। दोस्तों अपनी आज की इस वीडियो में हम कुछ इंपॉर्टेंट MCQs discuss करेंगे related to IFFCO and cooperatives, क्योंकि आपका एग्जाम IFFCO AGT का होना है और परसों आपका ये एग्जाम है ऑन 10th of May को। दोस्तों आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है कि हर एग्जाम के लिए थोड़ी सी स्ट्रेटेजी चेंज होती है। तो इस एग्जाम में जैसा कि अभी आपको पता चला कि 45 मिनट्स का ये पेपर होने वाला है, तो केवल 45 मिनट आपको मिलेंगे जिसमें कि आपको सारे क्वेश्चंस करने हैं, और क्योंकि ये आपके अपने प्लेस से होगा इसलिए आपके पास टाइम कम है और आपको काफ़ी स्पीड से करना है। तो यहाँ पे मेरा ये सजेशन है कि रादर देन कि आप अभी लास्ट टाइम पे, क्योंकि आपके पास सिर्फ 2 दिन है और 2 दिन भी पूरे नहीं है, आप इस टाइम पे रादर देन कि आप पूरी पूरी बड़ी बड़ी वीडियोस देखें, आप सीधे मॉक टेस्ट अटेम्प्ट कर सकते हैं। और मॉक टेस्ट जब आप एग्जाम फॉर्मेट में अटेम्प्ट करेंगे तो उससे आपको पता भी चल जाएगा कि आप किस क्वेश्चन को कितनी जल्दी कर रहे हैं और अपना पेपर कितनी जल्दी सबमिट कर पा रहे हैं। तो यहाँ पे अभी लास्ट टाइम पे आपके लिए ये ज़्यादा बेहतर रहेगा कि आप मैक्सिमम मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करें, क्योंकि टाइम एक इंपॉर्टेंट फैक्टर रहेगा इस एग्जाम में। ओके, सो अपनी इस वीडियो में हम IFFCO और करंट agriculture के कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, बट जैसा मैंने आपको बताया कि आप मॉक टेस्ट जरूर अटेम्प्ट करें। सो ixamBee की प्लेटफॉर्म पे आपको ये फ्री मॉक टेस्ट मिल जाएंगे। प्रीलिम्स के लिए 2 मॉक टेस्ट यहाँ पे हैं। इसके अलावा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है, वो भी आप जरूर अटेम्प्ट करें। और इसके अलावा IBPS AFO के मॉक टेस्ट हैं मेंस के, उसके अलावा बैंक ऑफ महाराष्ट्र AFO के मेंस के मॉक टेस्ट हैं। तो ये सारे ही आप दे सकते हैं। बेसिकली उससे आपको पता चल जाएगा कि आप जो सब्जेक्टिव पार्ट है उसको कितना जल्दी सबमिट कर रहे हैं, और आप कोशिश करें कि 45 मिनट अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस आप उसको सबमिट करने की कोशिश करें। ओके, सो शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, IFFCO was established on. IFFCO कब एस्टेब्लिश हुआ था? ऑप्शंस हैं 3 अक्टूबर, 3 नवंबर 1967, 3 दिसंबर 1967 एंड 3 नवंबर 1968। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये 1967 इंपॉर्टेंट है और आपके पास मंथ भी काफी सिमिलर दिए हैं। तो इस टाइप के क्वेश्चंस में और ऐसे ऑप्शंस में आपको खासकर ज्यादा सावधानी बरतनी है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन बी सही है, 3 नवंबर 1967, तो आप ये याद रखेंगे। Then where is the head office of the IFFCO located? IFFCO का हेड ऑफिस कहाँ पे है? ऑप्शन है चेन्नई, लखनऊ, न्यू दिल्ली और नोएडा। तो सही answer is New Delhi. Then IFFCO के अभी कितने फर्टिलाइजर मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स हैं इंडिया में? ऑप्शन है 3, 5, 7 एंड 8। तो इसका करेक्ट आंसर है 5। अगर मैं आपको बताऊं कि IFFCO के जो 5 मैन्युफैक्चरिंग पॉइंट है, एक कलोल में है, एक कांडला में है, एक पारादीप में है, एक फूलपुर में है और एक आंवला में है। ओके, तो ये 5 मैन्युफैक्चरिंग प्लांट हैं IFFCO के अभी इंडिया में। Then who is the present chairman of IFFCO? IFFCO के अभी प्रेजेंट में चेयरमैन कौन है? तो IFFCO के अभी प्रेजेंट में चेयरमैन जनवरी 2020 में ही 22 में ही चेंज हुए हैं और वो है Dilip Agarwal. Okay, then what is the motto of a corporation? जब कोई भी कोऑपरेटिव बनता है या फिर हम जो कॉर्पोरेशन कहते हैं, जो उसका प्रिंसिपल होता है, उसका मोटो क्या होता है? ऑप्शंस आपके पास 4 हैं, each for all, none for each, each for everyone, everyone for each, each for all, all for each. तो correct option is D, each for all and all for each. मतलब कोऑपरेटिव है, इसको आप समझिए कि एक दूसरे से मिलके हमें बनाना इसको होता है। तो ईच फॉर ऑल, हर एक सबके लिए और सब हर एक के लिए। तो ये मोटो होता है कॉर्पोरेशन का। Then which of the following is not the principle of cooperation, तो प्रिंसिपल का कॉर्पोरेशन क्या नहीं है इनमें से, ये आपको बताना है। ऑप्शन है आपके पास principle of open and voluntary association, तो ये तो ठीक है क्योंकि ये वॉलेंट्री होता है और ओपन होता है, किसी को हम जबरदस्ती नहीं कर सकते हैं। Then second option यहाँ पे दिया प्रिंसिपल ऑफ इंटरेस्ट, जो कि बिल्कुल सही नहीं है। प्रिंसिपल ऑफ इंटरेस्ट का इसमें कोई भी मतलब नहीं होता है। और इसके अलावा जो थर्ड ऑप्शन है प्रिंसिपल ऑफ डेमोक्रेटिक ऑर्गेनाइजेशन, तो क्योंकि ये कोऑपरेटिव और लोगों द्वारा चलाया जाता है तो वो प्रोसेस पूरी डेमोक्रेटिक होती है। तो यहाँ पे B option is correct, okay, क्योंकि ये प्रिंसिपल नहीं है कॉपरेशन का। Then PACS, जिसे हम प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटीज बोलते हैं, ये कब एग्जिस्टेंस में आई थी? तो इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। ऑप्शन है 1907, 1909, 1920 और 1904। तो correct answer is 1904। Primary agriculture credit society जो स्पेसिफिकली agriculture को क्रेडिट प्रोवाइड करने के लिए ओपन की गई थी। Then is the LAMPS, large sized Adivasi multipurpose cooperative societies were formed in the year. तो ये कब बनाए गए थे? ऑप्शन 1951, 78, 71 एंड 61। तो यहाँ पे जो हमारा करेक्ट आंसर है ये है 1971। ओके, तो ये आपको ध्यान रखना है। LAMPS large size Adivasi multipurpose, again ये भी एक कोऑपरेटिव सोसाइटीज है और स्पेसिफिकली आदिवासी के मल्टीपर्पज डेवलपमेंट के लिए बनाई गई थी। Then which committee और commission recommended the formation of farmer service societies, तो इनमें से कौन सा ऐसा कमीशन था या कमेटी थी जिसने ये फार्मर सर्विस सोसाइटीज बनाई थी? इसमें option A is correct, National Commission on Agriculture, NCA is the correct answer. Okay, then कुछ क्वेश्चन हम डेटा से लेते हैं। Among all the state which state has the highest area under the organic farming, तो ये कॉमन क्वेश्चन और कई जगह पूछा जाता है। इस बार नाबार्ड में भी ये पूछा गया था जो लास्ट एग्जाम हुआ था। तो स्टेट पूछा गया जिसका सबसे ज्यादा एरिया ऑर्गेनिक फार्मिंग के अंदर है, तो वो है मध्य प्रदेश। और इसका ये जो ऑप्शन है या ये रेफरेंस है ये आपको एपिडा की साइट पे मिल जाएगा। ओके, then next question है as per APEDA which commodity is the single largest in organic product category. तो ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स की कैटेगरी में सबसे ज्यादा कौन सा प्रोडक्ट अभी तक, प्रोडक्ट बोले या फिर हमारे जो agriculture कमोडिटीज है वो ग्रो की जाती है, तो उसका करेक्ट आंसर है oil seeds. Okay, then which of the following Indian state is the first 100% organic state, तो ये काफी कॉमन क्वेश्चन है और मैक्सिमम टाइम ही पूछा जाता है। इसका करेक्ट आंसर सिक्किम है, ये आप सभी को क्लियरली पता होगा। ओके, तो ये बाकी रेफरेंस दिया है और इसका पीडीएफ हम आपको अपने टेलीग्राम चैनल AgriBee पे प्रोवाइड कर देंगे, तो आप वहां पे भी इसको देख सकते हैं, ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा। उसके साथ साथ हम वहाँ पे क्वेश्चनर भी पोस्ट करेंगे, तो वो क्वेश्चनर भी आप जरूर अटेम्प्ट करें। Then how many crops MSP is given by the government of India, again ये क्वेश्चन काफी कॉमन है, बस इसमें कई बार डाउट होता है। तो जैसा पहले ही बताया है, जो एमएसपी है वो 22 कमोडिटीज के लिए दी जाती है और एक कमोडिटी के लिए फेयर एंड रिम्यूनरेटिव प्राइसेस है जो कि शुगर केन है। ओके, तो ये आपको ध्यान रखना है कि केवल 22 कमोडिटीज है अंडर the MSP और ये पीआईबी के अकॉर्डिंग है। पीआईबी का जो भी लेटेस्ट आप देखेंगे तो भी आपको उसमें यही मिलेगा।
Then what is the total food grain production of the country according to the second advance estimate of 2021 and 22, जो अभी फरवरी में लेटेस्ट रिलीज हुआ है उसके अकॉर्डिंग हमारी कंट्री का कितना टोटल फूड ग्रेन प्रोडक्शन है। तो अगर लास्ट ईयर का आप टोटल देखेंगे, जो फाइनल एडवांस एस्टिमेट था जो कि अगस्त में रिलीज हुआ था उसके अकॉर्डिंग 308 था, और अभी फर्स्ट एडवांस एस्टिमेट उसमें तो 155 था क्योंकि वो केवल खरीफ का था। अभी जो सेकंड एडवांस एस्टिमेट आया उसके अकॉर्डिंग जो हमारा प्रेजेंट फूड ग्रेन प्रोडक्शन है ये 316 मिलियन टन है। ओके, ये आपको ध्यान रखना है। आपको दो चीजें ध्यान रखनी है, एक तो लेटेस्ट और एक लास्ट ईयर का। तो लास्ट ईयर का आपको आप ध्यान रखेंगे 308 मिलियन टन है और अभी प्रेजेंट में 316 है। ओके, तो सेकंड एडवांस एस्टिमेट के अकॉर्डिंग ये डेटा है। Then what is the total food grain production of the country according to the fourth advance estimate, जो भी हमने डिस्कस किया था, तो ये 308 है। Then similarly total pulse production of the India कितना है, तो ये आपको रेंज याद रखनी होती है बेसिकली कि पल्स प्रोडक्शन या फिर ऑयल सीड प्रोडक्शन या कॉटन प्रोडक्शन की एक रेंज पता हो आपको। तो ये रेंज हमारी 25.72 है, हालांकि तो एग्जैक्ट आंसर ही है, ये आपको ध्यान रखना है। 308, then 122 के आसपास राइस एंड 109 में वीट है, मतलब 110 की रेंज में वीट है, सबसे ज्यादा राइस प्रोड्यूस होता है। Then pulses 25.72, oil seed 36। Okay, तो ये रेंज आपको ध्यान रखनी है। And what is the MSP fix for the wheat crop for the rabi marketing season 2022 and 23, जो अभी मार्केटिंग सीजन चल रहा है इसमें एमएसपी क्या फिक्स किया गया है, तो ये 2015 फिक्स किया गया, लास्ट ईयर 1975 था, तो ये 2021-22 में, मतलब जो पिछला साल था उसमें ये 1975 था, अब इसमें 40 रुपए का इंक्रीज करके 2015 कर दिया गया है। बट हालांकि आज के टाइम पे बहुत ज्यादा फार्मर एमएसपी पे नहीं सेल कर रहे हैं, उनके पास और भी अच्छे ऑप्शंस हैं, क्योंकि जो रशिया यूक्रेन का वॉर है उसका इम्पैक्ट, क्योंकि वो दोनों लार्जेस्ट प्रोड्यूसिंग या फिर बहुत ज्यादा वहाँ पे वीट प्रोडक्शन होता था, जिससे कि बहुत सारी एशियाटिक कंट्रीज, यूरोपियन कंट्रीज और अफ्रीकन कंट्रीज को सप्लाई होती थी, तो वो अभी ठप होने की वजह से इंडिया को काफी ज्यादा बेटर प्राइसेस मिल रहे हैं मार्केट में। सो ये इस बार के लिए है, लास्ट ईयर 1975 था, इस बार 2015 है। ओके, तो ये आपको ध्यान रखना है। Then agri census जो कि लेटेस्ट हुआ है 2015 एंड 16 में, ये पूछा गया कि कौन सा सीरीज में था और what is the time interval of agri census और कितने टाइम इंटरवल में agri सेंसस कंडक्ट होता है। तो ये आप 11th agri census था और हर 5 साल में ये agri सेंसस कंडक्ट होता है। Okay, then according to the size classification, और इसी के क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग, मतलब जो agri सेंसस में होता है उसके अकॉर्डिंग ही ये डिसाइड किया जाता है कि फार्मर किस कैटेगरी का है, मार्जिनल या फिर स्मॉल फार्मर या फिर मीडियम, सेमी मीडियम और लार्ज कैटेगरी फार्मर। तो यहाँ पे पूछा कि small category of land holding को किसमें हम क्लासीफाई करते हैं, तो स्मॉल कैटेगरी किसमें आएगी, जो 1 to 2 hectare के बीच की होगी। तो मार्जिनल 0 to 1 <clears throat> hectare या फिर लेस देन 1 हेक्टेयर हम बोल सकते हैं, small farmer 1 to 2 hectare, semi medium 2 to 4 hectare, medium है 4 to 10 hectare and large more than 10 hectare. तो ये कैटेगराइजेशन है और ये आपको ध्यान रखना है।
Then what is the size of average land holding as per the 2015 and 16 agri census? तो ये 1.08 है। तो अगर हम एवरेज लैंड होल्डिंग साइज की बात करें तो ये कैटेगरी में आता है, स्मॉल फार्मर कैटेगरी में आता है। बट हमारी जो अगर पॉपुलेशन वाइज देखेंगे और जो पूरा परसेंटेज वाइज है तो मोर देन 60% हमारी पॉपुलेशन या agriculture पॉपुलेशन मार्जिनल कैटेगरी में आती है। Okay, then which state is the leading in the production of wheat according to the AgriStats 2020-20? तो Directorate of Economics and Stats के अकॉर्डिंग जो लेटेस्ट डेटा है उसके अकॉर्डिंग कौन सा स्टेट लीडिंग है in the production of wheat? So अभी काफी टाइम से यही चल रहा है, तो ये आपको ध्यान रखना है, UP is the leading state. Then which state is the leading in the production of paddy? तो अगेन पैडी के लिए यूपी सेकंड नंबर पे है, बट फर्स्ट नंबर पे कौन है? वेस्ट बंगाल। तो ये आपको ध्यान रखना है, वेस्ट बंगाल का एरिया उससे कम है, बट अगेन क्योंकि यहाँ पे 3 क्रॉप ली जाती है इसलिए ये आगे है। सो ये यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, ये आप देख सकते हैं, ये 2020 का Directorate of Economics and Stats का डेटा है। इसमें बाकी सारी चीजें तो चेंज है, अगर 2021 में भी अगर आप देखेंगे, हालांकि अभी ये रिलीज हुआ नहीं 2021 के लिए, बट जो वहाँ पे समरी आती है उसके अकॉर्डिंग एक चेंज हुआ है कि टोटल पल्सेस में 2019-20 के टाइम पे राजस्थान लीडिंग स्टेट था, अभी 2020-21 में फिर से मध्य प्रदेश लीडिंग स्टेट है। तो हमेशा ये हम लोगों ने याद किया कि टोटल पल्सेस के लिए मध्य प्रदेश लीडिंग स्टेट होता है, केवल 2019-20 के टाइम पे राजस्थान लीडिंग स्टेट रहा था, then again Madhya Pradesh is the leading state. Okay, तो ये क्वेश्चन भी सेम है कि कौन सा लीडिंग स्टेट है पल्स प्रोडक्शन के, सो मध्य प्रदेश है। और ये आप देख सकते हैं as per the fourth advance estimate of the 2020 and 21, Madhya Pradesh is the largest producer of total pulses and has the highest yield among the top 3 producer of the pulses at 1084 kg per hectare. Okay, then which state is leading in the total food grain production? Total food grain production की बात करें, मतलब सारे फूड ग्रेन प्रोडक्शन मिला के, तो अगेन उसमें यूपी है, क्योंकि अगर आप देखेंगे व्हीट में भी यूपी फर्स्ट है एंड then paddy में भी सेकंड नंबर है। तो ये सारा स्टैट्स अगेन 2020 का है जो कि लेटेस्ट अकॉर्डिंग, बस इसमें केवल एक चेंज है जिसको आप देख सकते हैं 2020 एंड 21 के अकॉर्डिंग जो हाईएस्ट प्रोड्यूसिंग स्टेट है वो राजस्थान है। ओके, then <clears throat> sorry वो मध्य प्रदेश है, इससे पहले ये राजस्थान था। ओके, जो मैंने अभी जस्ट पहले बताया वो आपको ध्यान रखना है कि 2019-20 में जो लीडिंग स्टेट था पल्स में वो राजस्थान है, और अभी जो लेटेस्ट डेटा है उसके अकॉर्डिंग वो मध्य प्रदेश है। और जो ये स्टैट्स आता है वो अभी कंप्लीट स्टैट्स आया नहीं है, जैसे ही वो आएगा तो हम आप लोग को जरूर शेयर करेंगे। Then who is the leading state in the production of sugar cane? <clears throat> तो शुगर केन के लिए कौन सा स्टेट लीडिंग है? तो अगेन इसका करेक्ट आंसर भी यूपी है। तो अगर आप देखेंगे कि फूड ग्रेन प्रोडक्शन और बाकी सारी चीजों में यूपी है, और अगर हॉर्टिकल्चर में देखेंगे तो वो आंध्र प्रदेश जनरली रहता है। और इसके साथ साथ आपको ये ध्यान रखना है ऑयल सीड्स में राजस्थान है, कॉटन में गुजरात है, जूट एंड मेस्टा में वेस्ट बंगाल है। Then what is the total population of livestock according to the livestock census? तो जो लाइव स्टॉक सेंसस है लेटेस्ट उसके अकॉर्डिंग कितना हमारे टोटल पॉपुलेशन है लाइव स्टॉक की, सो it is 536। तो ये जो हमारा लेटेस्ट लाइव स्टॉक पॉपुलेशन है उसके अकॉर्डिंग 536 है, इसमें पोल्ट्री को काउंट नहीं किया जाता है।
Then which of the following state has the maximum vegetable production as per the second advance estimate of 2020 and 21? क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा गया था नाबार्ड में, इसलिए हमने यहाँ पे इसको लिया है। वेजिटेबल प्रोडक्शन के लिए पूछा गया था, तो इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है वेस्ट बंगाल और यूपी में, but UP is the leading state. अगर आप यहाँ पे स्टेट्स देखेंगे तो थोड़ा सा डिफरेंस था, ये वेजिटेबल का प्रोडक्शन है, और अगर आप यहाँ पे यूपी का देखेंगे तो ये 29191.661 है, और वेस्ट बंगाल का देखेंगे तो 29095 है, तो थोड़ा सा डिफरेंस, और UP is the leading state. Then what is the total horticulture production of country according to the final advance estimate, जो कि अभी बिल्कुल लेटेस्ट मार्च एंड में रिलीज हुआ है, उसके अकॉर्डिंग हमारे जो कंट्री का टोटल हॉर्टिकल्चर प्रोडक्शन है वो कितना है, सो वो 334 है। इसके साथ साथ फर्स्ट एडवांस एस्टिमेट भी रिलीज हुआ, जिसके अकॉर्डिंग हमारा जो हॉर्टिकल्चर प्रोडक्शन है वो 333.25 है। तो ये दोनों डेटा आपने ध्यान रखना है कि हमारा लास्ट ईयर का हॉर्टिकल्चर प्रोडक्शन 334 है, और अभी हमने पहले फूड ग्रेन प्रोडक्शन की बात की थी, तो वो हमारा जो फूड ग्रेन प्रोडक्शन था वो हमारा लास्ट ईयर का 308 था और अभी 316 चल रहा है। सिमिलरली यहाँ पे ये 333 हॉर्टिकल्चर प्रोडक्शन चल रहा है। तो ये दोनों चीजें आपको ध्यान रखनी है। Then leading state in the total fruit production, तो अगेन इसका करेक्ट आंसर आंध्र प्रदेश है, और इसका क्यों करेक्ट आंध्र प्रदेश है, क्योंकि अगर आप मैंगो का प्रोडक्शन देखोगे तो ये भी सबसे ज्यादा आंध्र प्रदेश में होता है, और टोटल सीट्रस फ्रूट ये भी आंध्र प्रदेश में होते हैं। तो अगेन ये जो बल्कि फ्रूट्स हैं ये मेजरली आंध्र प्रदेश में प्रोड्यूस होते हैं, तो इस वजह से आप समझ सकते हैं कि जो मैक्सिमम लार्जेस्ट प्रोड्यूसिंग स्टेट है वो आंध्र प्रदेश ही है। सिमिलर टू सीरियल है, जैसे कि यूपी है टोटल फूड ग्रेन प्रोडक्शन में, वैसे ही टोटल फ्रूट्स प्रोडक्शन में आंध्र प्रदेश है। Then according to the latest data and reports which state has the highest area under the forest, तो ISFR 2021 जो कि रिलीज हुई है लेटेस्ट, उसके अकॉर्डिंग किस स्टेट में हाईएस्ट एरिया है, so again Madhya Pradesh is the correct answer, और इसमें हालांकि अभी कोई चेंज हुआ भी नहीं है पिछले डेटा से। Then according to the latest data and report, according to the total area under forest in the state, जो टोटल एरिया है किसी भी स्टेट का उसमें से मैक्सिमम एरिया जो फॉरेस्ट में है वो किस स्टेट का है, तो वो अगेन मिजोरम का है। अगर आप देखेंगे मिजोरम के टोटल एरिया में से 84% एरिया पे तो केवल फॉरेस्ट है। ओके, तो ये क्वेश्चन में पूछा गया था। आपको क्वेश्चन अच्छे से पढ़ना और स्पीड से पढ़ना है, स्पीड से आंसर करना है, क्योंकि कल आपकी परसों सॉरी एग्जाम में आपकी स्पीड ही मैटर करेगी। सो अगेन मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि rather than watching long long videos, अभी कंसेप्ट पढ़ने से ज्यादा बेटर है कि आप थोड़ा स्पीड पे अपनी वर्क करें। तो स्पीड पे वर्क कैसे होगा, जब आप मॉक टेस्ट देंगे तो मॉक टेस्ट आप दीजिए, यहाँ पे आपको बिल्कुल एग्जाम फॉर्मेट में मिलेगा।
तो एग्जाम फॉर्मेट में आप क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कीजिए और जितना जल्दी हो सके उतना अटेम्प्ट करने की कोशिश करें। ऐसा भी ना हो कि क्वेश्चन छूट जाए और बेसिकली वो आप हैबिट बनेंगे तो 2 दिन में हैबिट वो बन जाएगी। ओके, सो इसके अलावा ये सारे मॉक टेस्ट आप दे सकते हैं, हमने बहुत सारे मॉक टेस्ट अवेलेबल आपको कराए हैं IFFCO AGT के भी। इसके अलावा आप IBPS ASO AFO mains के मॉक टेस्ट दे सकते हैं। सो डेफिनेटली वो आपको कहीं ना कहीं हेल्प करेंगे। ओके, सो इसके अलावा आपकी कोई भी डाउट एंड क्वेरी आप हमें लिख सकते हैं इसमें, इस मेल पे, इस नंबर पे, या फिर आप कमेंट बॉक्स पे कॉल कर सकते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए सो that कि आपको आगे आने वाली वीडियोस भी मिलती रहेंगी। इसके अलावा हम अभी और भी वीडियोस लाएंगे आप IFFCO AGT के लिए। आप अपनी प्रिपरेशन अच्छे से करते रहिए। Thank you for watching this video. Have a good day ahead.